अब पहले ही यह मार्केट टूट चुखा था यह न्यूज में था बहुत लोग को कंफूजन अभी भी कि बंजारा मार्केट अभी एक्जस्स कर रहा है कि नहीं याप अभी भी शॉप्स लग रही है कि नहीं तो इसी लिए में यह चेक करने आई थी और आप देख सकते हैं अभी भी बहुत फी शॉप्स यहाँ पर इस तरीके से अभी है यहाँ पर बट बागिनिंग बहुत अच्छे से चल रही है यहाँ पर अगर आप बागिनिंग कर आते हैं तो लाइक 50 रूपीस में इसमान देने तो गाइस जैसा कि आपने भाईया को सुना वो बागनिंग करने को तयार थे तो इस मार्किट में कोई भी फिक्स प्राइस नहीं होता है आप अपनी तरफ से बागनिंग जरूर करवाएं और इन केस कोई भी आइटम अगर पच्छी सो का है तो आफ्टर बागनिंग आपको 800 से लेके 1200 तक के रेंज में असानी से मिल जाता है तो आप अपनी तरफ से बागनिंग जरूर करवाएं इसके अलावा मैंने कई शॉप कीपर से उनके नमबर लिये हैं तो आप एक बार जरूर कर लें उस नमबर से कि यह मार्केट अभी एग्जिस कर रहा है या नहीं यह वीडियो है 15 में जिस दिन मैं इस मार्केट में गई थी और वहाँ पे कई तरीके इन्फॉर्मेशन हैं कई तरीके के रियूमर्स हैं तो गाइज आदा बंजारा मार्केट अभी भी है और आदा बंजारा मार्केट डिमॉलिश हो चुका है जो बचा कुछा मार्केट है वो भी यहां रहेगा या नहीं इसका भी डिसीजन लिया जाएगा तो गाइज आभी भी कोई भी confirmation नहीं है यह आगे हम market जा रहे हैं आप देख सकते हैं आगे मार्ट यह देख सकते हैं पहले यहाँ पर पूरा market हुआ करता था बट अब रही कुछ भी नहीं है पूरा बंजारा market टूट चुका है यह आप देख सकते हैं यहाँ पर home decor के items बहु तो उन्होंने बताये कि 25 को डिसाइड होगा कि बंजारा मार्केट का क्या होना है दुबारा यहीं बंजारा मार्केट आएगा या कहीं और लगेगा सो अभी तो कोई इन्फरमिशन नहीं है इसके बारे में जो भी पता चलेगा वह 25 तारीकों पता चलेगा आप देख सकते हैं पूरी तरीके से यह दिमॉलिश हो चुका है पूरा पंजारा मार्केट बहुत अच्छा मार्केट था और ऐसा इस तरीके से इस मार्केट को देखे बहुत ही दुख सकते हैं यहां पर ब्लू कलर के यह गवर्मेंट के बोर्ड लगे हैं वो भी आप देख सकते हैं सामने यहां पर फैंसिंग लगी हुई है तो आपको आगे जाना अलाओ भी नहीं है जैसा कि आप देखते हैं इस मार्केट में एंट्री करते वक्त ही आपको क्रॉकरी की समान प्लांटर्स मिल जाते हैं कि ये बंजारा मार्केट यहां पे रहे गा भी या नहीं यह पे बंजारा मार्केट यहां तो आभी करुछा करों यह तो आपे यहां पे ब्दद को तैयार है जैसे यह बोल देख सकते आप इसका प्राइज उन्होंने बताया 250 बट 100 रुपीज का वो देने को तयार थे इसका प्राइज जो आप सामने मक्स देख सकते हैं उसका प्राइज वो आफ्टर बागनी 40 रुपीज में इवन रेडी हो गएते तो वो इतनी धूप ती जिस दिन में गई थी इतनी धूप में वो भी चाहते थे कि कही न कहीं उनकी वो नहीं हो जाए तो इस तरीके से आप बागनी बहुत अच्छे से चल रहे थी और यह प्लांटर्स आप देख सकते हैं यह 100-250 इंस अभी का इंस रेंज में प्राइस था तो यह गाईज अगर आप जाना चाहते हैं त स्टिल वो डिसीजन बाकी है और यह मग्स देख सकते हैं कितने सुन्दर है यह प्लेटर 100 रुपीज में वो तयार थी तो आपके पास उस वीडियो का नोटिफिकेशन जरूर जाए इसके अलावा आपको कोई भी इंफॉमेशन चाहिए तो आप कॉमेंट बॉक्स में कमें कर सकते हैं मैं पूरी कोशिच करूँगी कि आपको कि आपकी कोईरी में सॉल्फ कर सकूँ तो या गाइस अभी फिलाल यहां पर बहुत ही दूप है अभी तीन साड़े तीन का टाइम हो रहा है और फिलाल अभी बहुत ही दूप है तो जैसा मैंने दिखाया स्टार्टिंग में जो प्लांटर्स हैं या क्रॉकरी की समाने बस उसी की शॉप लगी हुई है बाकी जो होम डेकॉर आइटम्स मिलते थे उनकी शॉप लगती थी तो वो सारा पूरा मार्केट डिमॉलिश हो चुका है यापर याइस यह थी बंजारा मार्केट की फूरी इंफॉरी संदाई है तो प्लीज मेक शॉर कि लाइक जरूर करें और प्लीज प्लीज सब्सक्राइब जरूर करें और डोंट फगेट तो हिट दे बेल आइकन जिसे कि जब भी मैं कोई वीडियो अप्लोड करू तो आपके पास नोडिफिकेशन जरूर जाए और आम मिलते हैं नेक्स